चलिए आज हम देखेंगे उत्तराखंड सामान्य ज्ञान के अंतर्गत एक महत्वपूर्ण टॉपिक उत्तराखंड के प्रमुख ताल। इस टॉप इस टॉपिक के अंतर्गत हम पढ़ेंगे तेरह जिलों में स्थित सभी तालों के बारे में, जानेंगे उनसे जुड़े हुए कुछ विशेष फैक्ट। इन तालों को कई सारे स्रोतों से एकत्रित किया गया है और ये uksssc की प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो चलो शुरू करते हैं उत्तराखंड के ताल जनपदवार। हम तालों के नाम और उनसे जुड़े हुई विशेषताएं आपको बताएंगे। अगर आपको विशेषताएं नोट करनी है तो आप नोट भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला है उत्तरकाशी। उत्तरकाशी जनपद से जुड़े हुए तालों को हम देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला ताल है हमारा केदार ताल, जो उत्तरकाशी में स्थित है और इससे एक नदी निकलती है, वो है केदार गंगा। दूसरा हमारा ताल है नचिकेता ताल। इसके बाद आता है डोडी ताल। डोडी ताल की कुछ विशेषताएं हैं, जिनमें से एक है कि ये छः कोनों वाला ताल है। इस ताल के छः कोने हैं, इसे छः कोनों वाला ताल भी हम कहते हैं। दूसरी विशेषता इसकी ये है कि ये सुंदर मछलियों का ताल है, इसमें सुंदर मछलियाँ भी होती हैं। और तीसरी जो इसकी विशेषता है वह है भागीरथी की सहायक नदी असी गंगा का उद्गम भी यही ताल है। तो भागीरथी की सहायक नदी जो असी गंगा है, भागीरथी की सहायक, वो इसी ताल से निकलती है। अगला हमारा ताल है काणा ताल। काणा ताल की विशेषता ये है कि काणा ताल बिना जल वाला हमारा ताल है। अगला ताल फाचकंडी ताल। फाचकंडी ताल की विशेषता ये है कि ये उबलते जल का ताल है। अगला हमारा ताल है बया ताल। फिर है खिड़ा ताल। खिड़ा ताल को हम देखते हैं, अत्यंत स्वच्छ जल वाला ताल है खिड़ा ताल। आगे देखेंगे हम लामा ताल, देवसाड़ी ताल, भरासण ताल। भरासण ताल को हम कहते हैं उत्तराखंड का मानसरोवर। अगला हमारा ताल है सरताल, परिताल, रोहिसाणा ताल। रोहिसाणा ताल की विशेषता ये है कि स्वर्गारोहणी के लिए रास्ता इसी ताल के से जाता है। अगला हमारा ताल है ब्राह्मी ताल। ब्राह्मी ताल एक इंपॉर्टेंट ताल हो जाता है क्योंकि ब्राह्मी जो ताल है वो है उत्तरकाशी में और इसी से जुड़ा हुआ एक नाम है ब्रह्मताल। ब्रह्मताल है हमारा चमोली जनपद में। अगला हम देखेंगे आगे के तालों को, तो अगले ताल है जनक ताल। जनक ताल जाड़ जनजाति के जहाँ निवास करती है उसी के समीप स्थित एक ताल है। आगे के ताल है सरुताल, मनेरा ताल, देवरी ताल, नरसिंह ताल, न्यूसरा ताल और सरुका ताल। देखिए ऐसा हो सकता है कि एक ताल दो जनपदों में मिले, हो सकता है कि दो जनपदों में दो ताल हैं और उनके नाम समान है, तो पेपर में ऑप्शन वाइज ये क्वेश्चन बनेगा। अगला हमारा जनपद है वो है टिहरी जनपद। यहाँ पर हम देखेंगे टिहरी जनपद से जुड़े हुए तालों को, तो देखते हैं यहाँ पर ताल है सहस्त्र ताल। सहस्त्र ताल जो है वह गढ़वाल क्षेत्र का सबसे बड़ा व सबसे गहरा ताल, गढ़वाल का सबसे बड़ा व सबसे गहरा ताल है सहस्त्र ताल। यमताल, यमताल भी टिहरी में है और इसकी विशेषता ये है कि ये सदैव बर्फ से ढका रहता है ये ताल।
अगला हम देखेंगे महासर ताल। तो महासर ताल के बारे में हम एक फैक्ट जानते हैं कि इसे कहते हैं भाई बहन का ताल। अन्य हम तालों की बात करें तो यहाँ पर है मंसूर ताल। तो मंसूर ताल जो ताल है वो खतलिंग ग्लेशियर के ठीक सामने स्थित है और इसे कहते हैं कि खतलिंग ग्लेशियर के ठीक सामने कौन सा ताल होगा, तो मंसूर ताल। आगे हम देखेंगे अप्सरा ताल। देखिए अप्सरा ताल जिसको हम कहते हैं अछरिया ताल। अछरी एक शब्द है उत्तराखंड में, अप्सराओं को अछरी कहा जाता है और अछरिया ताल है उत्तराखंड में। लेकिन एक और ताल है आछरिया, आछरी ताल, ये है अछरिया ताल, जबकि आछरी ताल है चमोली जनपद में। आगे हम देखते हैं भिलंग ताल। भिलंगना ताल है टिहरी गढ़वाल में। शत्रु ताल एक ताल है टिहरी में और डांग गुड़िया ताल ये भी है टिहरी में। देखिए मंसूर ताल के बारे में एक फैक्ट है कि सफ़ेद राजहंसों के लिए प्रसिद्ध ताल है, राजहंसों के लिए प्रसिद्ध ताल है मंसूर ताल। भिलंगना की सहायक नदी है जो दूध गंगा, वो भी निकलती है मंसूर ताल से। और एक फैक्ट हम पहले बात कर चुके हैं, खतलिंग के ठीक सामने है ये ताल। तो ये थे टिहरी के ताल। आगे हम देखेंगे नैनीताल। नैनीताल तो तालों की नगरी है, तो देखते हैं नैनीताल के ताल। तो यहाँ पर पहला ताल हो जाएगा हमारा नैनीताल। दूसरा ताल है हमारा भीम ताल। भीम ताल गहरे नीले रंग वाला ताल कहते हैं हम भीम ताल को। और कुमाऊं का सबसे बड़ा ताल भी है भीम ताल। कुमाऊं का सबसे बड़ा ताल है भीम ताल और गहरे नीले रंग वाला ताल भी है भीम ताल। जबकि त्रिभुज के आकार वाला ताल भी हम मानते हैं भीम ताल को, या कभी कभी हम कहते हैं सी आकार का ताल भी है भीम ताल। चलिए आगे बढ़ते हैं नौकुचिया ताल। तो नौकुचिया नौकुचिया ताल की बात करें तो कुमाऊं का सबसे गहरा ताल है नौकुचिया ताल और नौ कोनों वाला ये ताल है नौकुचिया ताल। अब बात करते हैं आगे सात ताल। सात ताल में कई सारे ताल शामिल हैं, इसलिए इनको सबको कहते हैं सात ताल। आगे देखेंगे खुरपा ताल। खुरपा जिसे कहते हैं हम, जानवरों के खुर को हम खुरपा कहते हैं गढ़वाली में। तो खुरपा ताल, हरीश ताल, लोखम ताल। लोखम ताल की विशेषता ये है कि इसका रंग बदला बदला सा दिखता है, तो इसलिए इसीलिए इसको कहते हैं लोखम ताल का रंग लगातार बदलता रहता है। तो रंग बदलने वाला ताल हम देखते हैं तो वो है लोखम ताल। सूखा ताल, सड़िया ताल, मलबा ताल, नल ताल जिसको हम कहते हैं कमल ताल भी नल ताल का दूसरा नाम है, और मलुआ ताल। तो ये थे हमारे नैनीताल के ताल। आगे हम देखेंगे रुद्रप्रयाग। तो रुद्रप्रयाग के तालों को हम देखेंगे तो इस, इसमें से सबसे पहला ताल है देवरिया ताल। देवरिया ताल को हम जानते हैं कि इसमें चौखम्बा पर्वत का प्रतिबिंब दिखता है और ये है रुद्रप्रयाग के उखीमठ तहसील में। आगे हम देखेंगे बदानी ताल। सुंदर रंग बिरंगी मछलियाँ इस ताल में रहती हैं। बदानी ताल ये भी रुद्रप्रयाग में है। गांधी सरोवर अगला हमारा है गांधी सरोवर। गांधी सरोवर को हम अन्य नामों से भी जानते हैं, जो इसका जिसके अन्य नाम है चौराबाड़ी ताल और सरवदी ताल। देखिए गांधी सरोवर से ही उत्तराखंड की प्रसिद्ध आपदा केदारनाथ आपदा आई थी, जब कंपेनियन ग्लेशियर टूट के गांधी सरोवर में गिरा था और गांधी सरोवर फट गया था और सारा पानी नीचे आ गया था। तो चलो देखते हैं आगे बासुकी ताल। देखो बासुकी ताल है टिहरी और रुद्रप्रयाग की सीमा पर, अगर पर देखें तो केदारनाथ के ठीक ऊपर ये ताल है और रुद्रप्रयाग में ही आता है। आगे जग्या ताल, और जो बासुकी ताल है उसे हम कहते हैं लाल रंग का ताल, लाल रंग का ताल भी है बासुकी ताल। जग्या ताल, आगे है दिदुरी ताल, पैया ताल, भेंक ताल। देखिए भेंक ताल नाम से एक ताल है रुद्रप्रयाग में, जबकि कहीं कहीं देखने को मिलता है कि भेंकल ताल एक अन्य ताल है जो है चमोली में। जो ये भेंक ताल है इसे हम अंडाकार ताल भी कहते हैं। आगे देखेंगे काछिन ताल। तो ये थे हमारे रुद्रप्रयाग के ताल। आगे देखते हैं चमोली जिले के ताल। तो चमोली के तालों में हम देखेंगे रूपकुंड, जिसे रहस्यमयी झील भी हम कहते हैं, रूपकुंड, होमकुंड, जो अंतिम यात्रा स्थल है, जो अंतिम स्थल है नंदा राजजात यात्रा का हेमकुंड, जहाँ पर एक गुरुद्वारा और एक लक्ष्मण का मंदिर है, जो और जो जो सिखों का पवित्र तीर्थ है हेमकुंड। सतोपंथ ताल, सतोपंथ ताल से हम जानते हैं, सतोपंथ ताल को तो हम सभी जानते हैं। विरही ताल, विरही ताल देखिए, विरही गंगा एक सहायक नदी अलकनंदा की, तो झील टू ये नदी में भूस्खलन होने से यहाँ पर एक झील बन गई थी विरही ताल, जिसको हम गौना झील भी कहते हैं, जो 1894 में टूट गई थी। आगे हम देखेंगे बेनीताल। बेनीताल के तट पर एक मंदिर है नंदा देवी माँ का। अगला हम देखेंगे लिंगा ताल, और अभी बात कर रहे थे हम आंचरी ताल की। तो जब हमने टिहरी देखा था तो वहाँ हमने एक ताल देखा था अछरिया ताल, जिसको हम अप्सरा ताल भी कहते हैं, और आंचरी ताल है चमोली में। आगे हम देखेंगे देवताल। इसके बाद अन्य ताल है मातृका ताल, नरसिंह ताल, अरवा ताल, विष्णु ताल, सुख ताल, झल ताल, काकभुशुंडी ताल, गोना ताल, गुडियार ताल, सिद्ध ताल, ब्रह्म ताल। देखिए ब्रह्म ताल हमने ब्राह्मी ताल पढ़ा था उत्तरकाशी में, जबकि भैकल ताल, जबकि हमने भैक ताल पढ़ा था रुद्रप्रयाग में। मणिभद्र ताल और दुग्ध ताल, ये दुग्ध ताल पूछा गया है कनिष्ठ सहायक 2019 में। अगला हमारा जनपद है पौड़ी। तो पौड़ी में कुछ ताल हैं जो है ताराकुंड, भुला ताल, जो भुला ताल समीप है लैंसडाउन के, और हाथी कुंड, जबकि हाथी पर्वत है चमोली में। आगे देखेंगे हम चंपावत के ताल। चंपावत के ताल में हम देखेंगे तो एक ताल है झिलमिल ताल। झिलमिल ताल की हम बात करें तो इस ताल को हम कहते हैं गोल आकृति व नीले रंग का ताल। ये गोल आकृति और नीले रंग का ताल है। आगे हम देखेंगे श्यामला ताल। तो श्यामला ताल के बारे में अगर बात करें तो सफ़ेद कमल इस ताल में खिलते हैं, और स्वामी विवेकानंद का जो आश्रम था, आश्रम है अद्वैत आश्रम, वो इसी के तट पर स्थित है चंपावत में। श्यामला ताल चंपावत में, नाग ताल, स्वामी ताल और सूखा ताल।
अगला हमारा जनपद है वो है अल्मोड़ा। अल्मोड़ा में कुछ ताल है, तड़ाक ताल। इस तड़ाक ताल को में पांच सुरंगें, पांच सुरंगों द्वारा इसके पानी को निकाला गया है, तो सुरंगों वाला ताल है तड़ाक ताल। आगे हम देखेंगे नागदेव ताल और तारा ताल। आगे देहरादून के तालों को हम देखेंगे, चंदबाड़ी ताल, कांसरो ताल और गौतम कुंड, ये तीनों देहरादून में है। उधम सिंह नगर के तालों को देखें तो द्रोण ताल और गिरी ताल उधम सिंह नगर में स्थित है। आगे हम देखेंगे हरिद्वार के ताल, तो हरिद्वार में एक ही ताल हम देखेंगे यहाँ पे दिव्य सरोवर। अब है पिथौरागढ़, जो बारहवां जिला हमारा, तो पिथौरागढ़ में जो ताल है वो है पार्वती कुंड, यहाँ का एक प्रसिद्ध ताल है। राक्षस ताल यहाँ पे एक प्रसिद्ध ताल है और देवताल सरोवर यहाँ का एक ताल है। अगला हमारा अंतिम है आज बागेश्वर। बागेश्वर में एक ताल है सुकुंडा ताल। सुकुंडा ताल बागेश्वर में है, जबकि सुकुंडा नाम का एक त्यौहार लगता है टिहरी गढ़वाल में। अब हमने कुछ फैक्ट नहीं देखे थे, जैसे नौकुचिया ताल को हम कहते हैं विदेशी पक्षियों के प्रवास का ताल, और नौ कोनों वाला ताल, और कुमाऊं का सबसे गहरा ताल भी है नौकुचिया ताल। तो नौकुचिया ताल के बारे में हमने ये देखा। कुछ तालों के बारे में और कुछ फैक्ट हैं तो वो ये है कि द्राविड़ मछली के लिए प्रसिद्ध जो ताल है वो है डोडी ताल, रंग बदलने वाला ताल है लोखम ताल, और एक ताल ऐसा है जिसका नाम है सत्यपद ताल। सत्यपद ताल उपनाम है उस ताल का, तो वो है सतोपंथ ताल। और दो मंदिरों के तट पर नंदा देवी का मंदिर स्थित है, तो पहला है बेनीताल जो है हमारा चमोली में, और दूसरा भी चमोली में ही है लिंगा ताल। इन दोनों के तट पर स्थित था, स्थित है हमारा नंदा देवी के दो मंदिर। तो ये थे हमारे आज के तालों से जुड़े हुए, तालों से जुड़ा हुआ हमारा टॉपिक था आज ये, और उनकी विशेषताएं भी हमने आपको बताई।